हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं MANAPPURAM FINANCE इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। MANAPPURAM FINANCE इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर one thousand seven hundred thirty four point fifty two crore rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में थोड़ी सी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी का इनकम में ऑलमोस्ट 200 करोड़ रुपीस का बढ़ोतरी हुआ है, जो एक बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें, फाइनेंस कॉस्ट एंड अलग-अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर one thousand one hundred ninety three point fifty five crore rupees का कंपनी का एक्सपेंस है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर जिस प्रकार से इनकम बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो three hundred ninety three point forty nine crore rupees का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के प्रॉफिट्स थोड़े से कम हुए हैं। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में 70 से 80% की उछाल देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो यहाँ पर से ट्रेड हो रहा है फोर पॉइंट सिक्स फाइव रुपीज़ पर, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की ईपीएस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। कंपनी ने अपने यहाँ पर रिजल्ट के साथ साथ एक बढ़िया रिजल्ट के साथ साथ कहाँ से कितना रेवेन्यू आ रहा है वो भी बता दिया है। तो कंपनी का रेवेन्यू जो सेगमेंट है वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो रेवेन्यू है वो गोल्ड लोन सेगमेंट से आता है। मतलब ये कंपनी गोल्ड के बदले में जो लोन देती है उस सेगमेंट से कंपनी का ज़्यादातर रेवेन्यू आता है और उस सेगमेंट के अंदर से ही ये कंपनी इतनी ज़्यादा प्रचलित हुई है। ठीक है, बाकी यार इस कंपनी की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट ये भी है। कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को यहाँ पर seventy five zero point seventy five rupees पर शेयर का यहाँ पर डिविडेंड देने जा रही है, जिसका यहाँ पर रिकॉर्ड डेट की बात करें तो रिकॉर्ड डेट यहाँ पर से 15 फरवरी देखने को मिलता है। ठीक है, तो 15 फरवरी से पहले पहले आप लोगों ने इस कंपनी के शेयर को खरीदा तो आप लोगों को यहाँ पर डिविडेंड मिल जाएगा। जिसका यहाँ पर डिविडेंड पीएफ डेट की बात करें तो यार 4 मार्च दो हज़ार बाईस, सॉरी, दो हज़ार तेईस से पहले आप लोगों को इस कंपनी का जो डिविडेंड है वो आप लोगों के बैंक अकाउंट के अंदर पे भी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यार आप लोगों को याद रखना 15 फरवरी रिकॉर्ड डेट zero point seven five rupees का यहाँ पर डिविडेंड मिलेगा और 4 मार्च 2023 से पहले यहाँ पर पे कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। टेक्निकली बेस के ऊपर कंपनी का शेयर भी बहुत ही ज़्यादा वीक चल रहा है। आप लोगों को मैं दिखाता हूँ कैसे ये कंपनी का शेयर वीक चल रहा है। आ, इसमें आप लोगों के लिए यहाँ पर से मैं 1 वीक की कैंडल ओपन कर रहा हूँ। रीज़न यहाँ पर यह है कि यार कंपनी के शेयर में पिछले कुछ टाइम में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिला है। कंपनी का शेयर यहाँ पर से एक अच्छी यहाँ पर तेज़ी लगाने के बाद कोविड नाइन्टीन के बाद अच्छी तेज़ी आई, कंपनी का शेयर ऑलमोस्ट यहाँ पर डबल हो चुका था और डबल होने के बाद डबल से यहाँ पर से ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट तक की गिरावट आई है, ठीक है। और उसके साथ साथ आने वाले समय में पॉसिबिलिटी ये भी बताई जा रही है कि आने वाले समय में थोड़ी और गिरावट आ सकती है। कुछ खास इस कंपनी के रिजल्ट रहे नहीं है इसीलिए, ठीक है। मेरे को ऐसा लगता है, सही सही बताऊँ तो यार मेरे को ऐसा लगता है कि यार ये कंपनी के शेयर में एक एक और अपॉर्चुनिटी है। क्यों यहाँ पर ऐसा मैं बोल रहा हूँ, देखो कंपनी का शेयर यहाँ पर जो सत्तर रुपये के आसपास आता है तो आप लोग इस कंपनी के अंदर आंख बंद करके इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर लो। मेरा तो यही सजा मतलब सलाह रहेगा। क्यों यहाँ पर रीज़न ऐसा मैं बोल रहा हूँ, क्यों यहाँ पर से, क्योंकि देखो सत्तर या अस्सी रुपये या सौ रुपये पर भी इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करते हो ना, तो आप लोगों को लॉन्ग टर्म के अंदर ये कंपनी का शेयर इजीली यहाँ पर तीन चार गुना पैसा बनाकर दे सकता है। और MANAPPURAM FINANCE इस कंपनी की ब्रांचेस बहुत ज़्यादा है, बहुत बढ़िया कामकाज है। मेरे को ऐसा लगता है कि यार ये जो यहाँ पर कंपनी है वो आने वाले समय में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखा सकती है, ऐसा मेरा मानना है। इसलिए मैं आप लोगों को यही सजेशन करूँगा कि भाई इस कंपनी के अंदर जो यहाँ पर अस्सी रुपये या सत्तर रुपये पर कंपनी का शेयर आता है तो खरीदारी करने के मौके, ये चीज़ आप लोग ज़रूर से याद रखना, ठीक है। बिकवाली करना चाहते हो तो ऊपर के लेवल्स के ऊपर आप लोग कहीं पर भी बिकवाली करके चल सकते हो। बाकी यार ये company medium term and long term के लिए बढ़िया कंपनी है, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। जो आप लोगों ने इस कंपनी के शेयर में ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है बहुत ऊपर के लेवल्स के ऊपर, तो मेरी ऐसी सलाह रहेगी कि आप लोग यहाँ पर जो कंपनी का शेयर फिर से अस्सी नब्बे रुपये के आसपास या यहाँ पर कंपनी का शेयर सत्तर रुपये के आसपास आता है तो बाय ऑन डिप करके चल सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, लव, गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.